आज की टॉपिक है क्लास ट्वेल्थ के बायोलॉजी के स्टूडेंट्स के लिए। अब मैं फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सबसे सबसे पहले सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं आपको जितने भी क्वेश्चन बता रही हूँ, सारे के सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पूरा के पूरा आप पढ़ के जाइएगा। अगर आप इसे पढ़ के जाएंगे तो आपको इससे अलावा कहीं कुछ भी पढ़कर नहीं जाना पड़ेगा, क्योंकि जो भी आएगा आपको इसी क्वेश्चन से आएगा। और मैं जितने भी बता रही हूँ सारे के सारे टफ क्वेश्चन है, सब के सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। पहला है आपका क्वेश्चन दोहरा निषेचन, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है, हर एग्जाम में आता रहता है, चाहे वो त्रैमासिक हो, वार्षिक हो या अर्धवार्षिक हो, कोई भी एग्जाम हो उसमें आता रहता है ये सब दोहरा निषेचन क्या होता है। तो ये आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। सेकेंड है असंग असंगजनन, ठीक है, इसको भी आप पढ़ लीजिएगा। असंग जनन, इसे भी आप पढ़ लीजिएगा। तीसरा है बहुभ्रूणता, ठीक है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जरूर आप पढ़ लीजिएगा बहुभ्रूणता क्या होता है, ठीक है। इसकी परिभाषा भी राइट करने को आ जाती है, जो कि शॉर्ट आंसर में, लॉन्ग आंसर में, दोनों में दे देता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि मैंने अपने वीडियो में बहुत सारे ऐसे ट्रिक आपको बता रखी हूँ कि अगर आपको पढ़ने भी नहीं आता है, अगर आपने कभी बोर्ड एग्जाम नहीं दिया है, फिर भी आप कैसे पास हो सकते हैं, और जो क्वेश्चन नहीं आते हैं आपको उसके लिखने का तरीका भी मैं भी बता चुकी हूँ। थर्ड क्वेश्चन आते हैं सेकेंड क्वेश्चन पे, अनिषेक फलन व अनिषेक जनन क्या होता है, ठीक है, यानी कि अनिषेक जो फलन होता है और अनिषेक जो जनन होता है वो क्या होता है, ठीक है, इसका परिभाषा उदाहरण सहित राइट करने को आ सकता है, तो आप जरूर पढ़ के जाइएगा, सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। पांचवा है नर एवं मादा जनन तंत्र, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या? नर एवं मादा जनन तंत्र, ठीक है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जरूर पढ़ लीजिएगा। वो टॉपिक है आपका पांचवा। छठे क्वेश्चन पे आते हैं शुक्राणु। छठे नंबर पे आता है आपका शुक्राणु क्या होते हैं, ठीक है, तो आप जरूर पढ़ लीजिएगा, सबके सब बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। मैं जितने भी आपको बता रही हूँ पढ़ के जाइएगा, इसमें से पक्का आपको पूरी की पूरी मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी लेती हूँ कि सारे के सारे फंसने वाले हैं। सेकेंड आता है शुक्राणु जनन, ठीक है, सेकेंड आता है शुक्राणु जनन। शुक्राणु जनन अगर आप, मैं बताऊंगी जितना अगर आप पढ़ के जाएंगे तो आप अपने बोर्ड एग्जाम में सत्तर नंबर पक्का है कि आप ला सकते हैं, ठीक है। और मैं हंड्रेड परसेंट की आपको गारंटी भी देती हूँ कि आप पूरे के पूरे नंबर अपने टॉपिक में ले आ पाएंगे, और पूरा का पूरा अगर आप बिना पढ़े भी हो तो भी आप सत्तर नंबर ले आएंगे। केवल मैं जितना बता रही हूँ आप उतना पढ़ के ज़रूर जाइएगा। नेक्स्ट है मासिक चक्र। क्या है? मासिक चक्र आठवां है, इसे भी आप पढ़ लीजिएगा।
नौवां नंबर पे आता है अपरा, यानी अपरा क्या होता है, ठीक है। नौवां नंबर क्या है, अपरा होता क्या है, इसको राइट करना रहेगा, ठीक है। तो इसका परिभाषा भी रहेगा। दसवें नंबर पे आता है जनन स्वास्थ्य व मौन संचारित रोग, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है। क्या है? मोस्ट इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए, यानी जनन स्वास्थ्य और मौन संचारित रोग क्या होता है, इसे भी पढ़ लीजिएगा। तो स्टूडेंट्स, अगर आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं बायोलॉजी के, तो अगर आप पूरा नंबर पाना चाहते हैं, यानी सत्तर में सत्तर लाना चाहते हैं, तो पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ पढ़ के ज़रूर जाइएगा। फिर नेक्स्ट आता है परिवार नियोजन की विधियाँ, ठीक है, जो परिवार नियोजन की जो विधियाँ होती है उसको राइट करने को आता है, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है। परिवार नियोजन क्या होता है, ग्यारहवें नंबर पे है। नेक्स्ट है चिकित्सीय सगर्भता समापन क्या होता है, मतलब जो चिकित्सकीय गर्भ सगर्भता समापन होता है वो क्या होता है, इसे राइट करना रहता है। नेक्स्ट है बंध्याकरण, ठीक है, नेक्स्ट क्या है, बंध्याकरण क्या होता है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, जरूर पढ़ लीजिएगा। पंद्रहवें नंबर पे आता है अपूर्ण प्रभाविता व सप्रभाविता, ठीक है, यानी कि अपूर्ण प्रभाविता और सप्रभाविता, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। ये आपको हर जगह, हर क्वेश्चन में, हर टॉपिक में आपको आते रहते हैं, यानी कि अपूर्ण प्रभाविता व सप्रभाविता क्या होते हैं। सोलहवें नंबर पे है लिंग निर्धारण कैसे होता है, यानी मनुष्यों में और पक्षियों में, ठीक है, मनुष्य और पक्षियों में लिंग निर्धारण क्या होता है, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ये अक्सर करके एग्जाम में ज़रूर आएगा। लिंग निर्धारण मनुष्य और पक्षी में एक आएगा राइट करने को, चाहे मनुष्य में चाहे पक्षी में एक आ जाएगा, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। स्टूडेंट्स, मैं आपको जितने बता रही हूँ केवल उतना ही पढ़ के जाइएगा, इससे बाहर का मत पढ़ के जाइएगा। अगर आपने अभी तक अगर कॉलेज में कभी गए नहीं हैं तो मैं जितने भी टॉपिक बता रही हूँ केवल उतने ही टॉपिक को पढ़ के जाइएगा। और हाँ फ्रेंड्स, इतना याद रहे कि आप जब भी क्वेश्चन बैंक वगैरह लीजिएगा तो राजीव का ही प्रकाशन का लीजिएगा, उसमें काफ़ी अच्छे से पूरा स्टोरी समझाई रहती है, उसमें सारे रिपीटेड क्वेश्चन दिए रहते हैं, सो आप ज़रूर से ले लीजिएगा। सत्रहवां है संलग्नता क्या होता है। सत्रहवां नंबर पे है कि संलग्नता होता क्या है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जरूर पढ़ लीजिएगा। अठारहवें नंबर पे आता है लिंग संलग्न वेशागति, यानी जो लिंग संलग्न वेशागति होती है वो क्या होती है, इसका लॉन्ग आंसर आ सकता है, तो आप जरूर पढ़ लीजिएगा।
उन्नीसवें नंबर पे है गुणसूत्रीय विकार, ठीक, क्या है? गुणसूत्रीय विकार क्या होते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सब आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा ये सब। बीसवें नंबर पे है अनुवांशिक पदार्थ, यानी जो डीएनए होता है अनुवांशिक पदार्थ, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। इक्कीसवें नंबर पे आता है डीएनए की संरचना, क्या आता है? डीएनए की संरचना क्या होता है, इसे भी राइट करने को आता है। इक्कीसवें नंबर पे क्या है? डीएनए की संरचना है। बाईस नंबर पे है डीएनए तथा आरएनए में अंतर, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यानी डीएनए तथा आरएनए में अंतर क्या होता है। तेईसवें नंबर पे है डीएनए पैकेजिंग, यानी जितने भी टॉपिक हैं डीएनए के सब के सब मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं पूरे के पूरे, आप जरूर पढ़ के जाइएगा। डीएनए का चैप्टर महत्वपूर्ण होता है, जो कि आपका 20-30 नंबर का केवल डीएनए के चैप्टर से आ जाता है। देख लीजिए चौबीसवां है आनुवंशिक कूट क्या होता है, ठीक है, आनुवंशिक कूट क्या होता है। और पच्चीसवां है जीनोम, मानव जीनोम प्रोजेक्ट, पांचवा क्या है? मानव जीनोम प्रोजेक्ट है। और नेक्स्ट है डीएनए फिंगर प्रिंटिंग, डीएनए फिंगर printing है। यानी कि मैं बता रही हूँ जितने भी आपको आंसर क्वेश्चन आ रहे हैं डीएनए के, सारे के सारे मोस्ट इम्पोर्टेंट है और आप उसे ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम में यही आने वाला है, इससे के अलावा और कहीं कुछ भी नहीं आने वाला है, ठीक है, इसलिए आप इसे ज़रूर पढ़ के जाइएगा। सत्ताईसवें है मलेरिया, डेंगू, टाइफाइड, चिकनगुनिया क्या होता है, ठीक है, यानी कि इन सब का आपको पूरा डिटेल्स लिखना है। मलेरिया, डेंगू, टाइफाइड, चिकनगुनिया, ये सब आपको राइट करना है, तो आप राइट जरूर कर लीजिएगा। यानी मलेरिया का भी, डेंगू, टाइफाइड, चिकन, ये इम्पोर्टेंट है, जरूर पढ़ के जाइएगा। नेक्स्ट है अट्ठाईस नंबर पे आता है आपका प्रतिरक्षा क्या है, जन्मजात एवं उपार्जित, ठीक है, यानी कि जो प्रतिरक्षा है वो क्या है, यानी कि दो ऑप्शन दिया है, ये लॉन्ग क्वेश्चन में आ जाएगा तो आपका दस नंबर का ये आ जाएगा, तो आप पढ़ लीजिएगा। प्रतिरक्षा क्या है, जन्मजात एवं उपार्जित क्या होते हैं। एड्स एवं cancer very very most important है, यानी एड्स रोग क्या होते हैं और कैंसर क्या होते हैं, तो इसका वर्गीकरण करने को आता है, यानी लॉन्ग आंसर में आ जाएगा और कुछ शॉर्ट आंसर में भी कभी-कभी एक दो नंबर के क्वेश्चंस बहुविकल्पी के रूप में आ जाते हैं। नेक्स्ट है नशीले पदार्थ व इसके प्रभाव क्या होते हैं, यानी जो नशीला पदार्थ होता है और इसके प्रभाव होते हैं, इसको राइट करना रहेगा।
सेकेंड है मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव, ठीक है, मानव कल्याण में जो सूक्ष्म जीव है उसे आप जरूर पढ़ लीजिएगा। बत्तीसवां है वाहित मल, बत्तीसवां क्या है? वाहित मल और क्या है? जैव उर्वरक, दोनों पढ़ लीजिएगा। यानी कि आपका जो टारगेट है नाइन्टी फाइव परसेंटेज का, ठीक है, तो वो ये तो आपका डन है। अगर आप सौ में सौ लाना चाहते हैं, क्या अगर आप सौ में सौ लाना चाहते हैं तो मैं जितने भी आपको टॉपिक बताई हूँ पूरा के पूरा पढ़ के ज़रूर जाइएगा, क्योंकि इसके अलावा कहीं भी नहीं आने वाला है। जितने भी मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दे दी आपको दे, और सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर क्या है? डीएनए का, ठीक है, DNA RNA most important chapter है, जिसमें से आपको बीस तीस नंबर के फंसते हैं, तो आप ज़रूर उसे पढ़ कर जाइएगा। नेक्स्ट है चौंतीसवें, प्लाज्मिड क्या होता है। नेक्स्ट क्या है कि प्लाज्मिड होता क्या है, इसका पूरा डिटेल्स आपको लिख राइट करने को आ जाता है, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पैंतीसवां है अनुवांशिक अभियांत्रिकी किसे कहते हैं, ठीक है, अनुवांशिक अभियांत्रिकी किसे कहते हैं, ये भी राइट करना रहेगा। Bio reactor very very most important है, यानी बायो रिएक्टर क्या होते हैं इसे भी आप जरूर पढ़ लीजिएगा। सैंतीस नंबर पे पीसीआर, पीसीआर क्या होता है, इसका वर्गीकरण यानी कि लॉन्ग आंसर में आएगा। प्रतिबंधित एंजाइम, ये भी राइट कर लीजिएगा, enzyme very very most important है। Gel electrophoresis very very most important है। कौन सी टॉपिक? जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होता है। नेक्स्ट है चालीस नंबर पे है जल प्रौद्योगिकी व उपयोग, ठीक है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जैव प्रौद्योगिकी ये भी चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इकतालीस नंबर पे है पारजीनी जंतु, ठीक है, पारजीनी जंतु क्या होते हैं, ये भी इकतालीस नंबर पे है, जरूर पढ़ लीजिएगा। सेकेंड है बायोपायरेसी व बायो पेटेंट क्या होता है। जो बायोपायरेसी है वह बायो जो पेटेंट है वो क्या होता है, इसे भी आप पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट है बीटी फसल और जीएम फसल क्या होता है, यानी जो आपका बीटी फसल होता है और जीएम फसल होता है वो क्या होता है, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो पढ़ के जरूर जाइएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है स्टेम कोशिका क्या होती है, क्या है स्टेम कोशिका क्या होती है। पैंतालीस नंबर पे है पुनर्योजन डीएनए तकनीकी, यानी पैंतालीस नंबर पे पुनर्योजन डीएनए तकनीकी मैं वैसे भी बता चुकी हूँ कि डीएनए चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चालीस नंबर पे है जीन थेरेपी एंजाइम थेरेपी, ठीक है, जीन थेरेपी और जो एंजाइम थेरेपी है वो क्या है, सैंतालीस है अनुकूलन पादप में, यानी जो अनुकूलन जो पादप में, इसे भी पढ़ लीजिएगा। अड़तालीस नंबर पे है सहोपकारिता, परजीविता, सहभोजिता, ठीक है, ये तीन चैप्टर दिए हैं, सहोपकारिता है, परजीविता है, सहभोजिता है। उनचास है मृदा परिच्छेदिका, सेकंड क्या है, मृदा परिच्छेदिका। पचासवें नंबर पे है परभक्षण और परभक्षी, परभक्षण और परभक्षी में अंतर राइट करने को आता है और कभी-कभी शॉर्ट आंसर में, लॉन्ग आंसर में और और बहुविकल्पी रूप में आ जाता है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स ये रहे आज के पचास ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में ज़रूर आने वाला है। तो आप इसे ही पढ़ के जाइएगा, इससे बाहर के अगर आप पढ़ेंगे तो आपको प्रॉब्लम होगी, लेकिन जो मैं बता रही हूँ वो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, यानी रिपीटेड क्वेश्चन है सारे के सारे, तो ज़रूर पढ़ के जाइएगा।